आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे structureofanther. देखो, फ्लावर के अंदर male and female reproductive structure present होती है। जो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होती है उसे बोलते हैं stamen. ठीक है, यहाँ ये आपको डायग्राम दिख रहा है, ये है stamen का। जो stamen का अपर पोर्शन होता है इसे बोलते हैं anther. anther से ही एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जुड़ी हुई होती है जिसे बोलते हैं फिलामेंट। यहाँ पर सेम चीज लिखी हुई है। अब जो anther है वो बायथीकस भी हो सकता है, मोनोथीकस भी हो सकता है। बायथीकस का मतलब होता है कि anther के दो लोब हैं। मोनोथीकस का मतलब होता है कि anther का केवल एक ही लोब है। ठीक है, यहाँ ये जो डायग्राम है ये बायथीकस anther का है। एक लोब इसका ये है, दूसरा लोब ये है। ये दोनों लोब सेपरेट होते हैं एक दूसरे से। जो पार्ट इनको सेपरेट करता है उसे बोलते हैं कनेक्टिव। ठीक है, सेम चीज लिखी हुई है यहाँ पर। जब anther को ट्रांसवर्सली काटा गया, ठीक है, इस एंगल से, इस प्लेन से काटा गया, तब कुछ ऐसी सी स्ट्रक्चर अपीयर हुई। जब anther के टीएस सेक्शन को माइक्रोस्कोप में देखा गया तो उसकी स्ट्रक्चर ऐसी दिखाई दी। ठीक है, तो इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं अब हम इन्हें वन बाय वन पढ़ेंगे। सबसे पहले है एपिडर्मिस। ठीक है, जो ये आउटर लेयर होती है ना, ये एपिडर्मिस की बनी होती है और ये सिंगल लेयर्ड होती है। जब anther मैच्योर होता है उस टाइम पर ये लेयर मुरझा जाती है। ठीक, नेक्स्ट लेयर है एंडोथीसियम। एपिडर्मिस के जस्ट बाद वाली लेयर जो होती है उसे बोलते हैं एंडोथीसियम। इसकी लेबलिंग यहाँ पे कर रखी है। एंडोथीसियम सिंगल लेयर्ड होता है and endothecium possess thin walled stomium. Stomium को लाइन ऑफ डिहाइसेंस भी बोलते हैं। स्टोमियम इस रीजन को बोलते हैं स्टोमियम। ठीक है, जब anther मैच्योर हो जाता है उस टाइम पर पोलन ग्रेन्स जो होते हैं वो बाहर निकलते हैं। तो जो ये पोलन ग्रेन बाहर निकलते हैं ना, ये इस स्टोमियम से ही निकलते हैं, क्योंकि इसे बोलते हैं लाइन ऑफ डिहाइसेंस। यहीं से ही डिहाइसेंस होता है। उसके बाद है मिडल लेयर्स। ठीक है, एंडोथीसियम के बाद जो दो या तीन लेयर प्रेजेंट होती हैं उन्हें बोलते हैं मिडल लेयर्स। ठीक है, जब anther मैच्योर होता है उस टाइम पर ये लेयर्स डिसइंटीग्रेट हो जाती हैं। मिडल लेयर के बाद वाली जो लेयर है उसे बोलते हैं tapetum. ठीक है, tapetum सिंगल लेयर होती है। tapetum के अंदर साइटोप्लाज्म भी प्रेजेंट होता है। tapetum सेल्स के अंदर एक न्यूक्लियस भी हो सकता है, एक से ज़्यादा न्यूक्लियस भी हो सकते हैं। ठीक है, जो tapetum होती है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है पोलन ग्रेन के डेवलपमेंट में। अब पोलन ग्रेन कहाँ पे बन रहे हैं, कहाँ पे इनकी डेवलपमेंट हो रही है, anther के अंदर ही हो रही है। अब इनको न्यूट्रिशन भी तो चाहिए। ठीक है, जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम जो होता है ना वो tapetum सेल्स का होता है।
Tapetum developing pollen grains को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है हार्मोन्स की फॉर्म में, अमाइनो एसिड की फॉर्म में, एंजाइम्स की फॉर्म में और जो अदर न्यूट्रिटिव मटेरियल्स होते हैं उनकी फॉर्म में डेवलपिंग पोलन ग्रेन्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। उसके बाद है वस्कुलर बंडल। जो वस्कुलर बंडल्स होते हैं anther के बिल्कुल सेंटर में प्रेजेंट होते हैं। अब देखो जो पूरा anther है, ठीक है, या पूरी जो stamen की स्ट्रक्चर है उसको भी तो न्यूट्रिशन चाहिए ना, तो वो न्यूट्रिशन कहाँ से आता है? आपको पता है वस्कुलर बंडल में जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फ्लोएम से फूड आता है और जाइलम से वाटर आता है। नेक्स्ट है पोलन ग्रेन्स। पोलन ग्रेन्स को माइक्रोस्पोर्स भी बोलते हैं, ठीक है। अब पोलन ग्रेन्स हैं ये पोलन सैक के अंदर बनते हैं, ठीक है। अब पोलन स्पोर बनेंगे कैसे? देखो जो ये पोलन सैक होता है ना, इसके अंदर स्पोरोजिनस सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। स्पोरोजिनस सेल्स डिवाइड करते हैं, रीडिवाइड करते हैं, माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बना देते हैं, ठीक है। एमएमसी लिखा है, एमएमसी का मतलब होता है माइक्रोस्पोर मदर सेल्स। फिर जब माइक्रोस्पोर मदर सेल्स में डिवीजन होती है उसके बाद बनते हैं माइक्रोस्पोर्स। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोर।